अटल बिहारी वाजपेयी के जयंती पर आयोजित किसान सम्मान समारोह से लौट रहे प्रभारी मंत्री दारा सिंह के काफिले को ग्रामीणों ने घेर कर रोक लिया। काफिले में सांसद, विधायक, जिलाधिकारी और एसपी भी शामिल थे। विंध्याचल थाना क्षेत्र के सीताकुंड के पास विजयपुर निवासी संतोष कुमार चौबे उर्फ गुड्डू चौबे की हत्या का खुलासा न किए जाने से परिजनों के साथ ही ग्रामीण आक्रोशित थे। गोली मारकर चौबे की हत्या 29 मार्च 2019 में की गई थी। आज तक आरोपियों को गिरफ्तार न किए जाने से आक्रोशित परिजनों ने प्रभारी मंत्री और सांसद की गाड़ी को रोककर प्रदर्शन किया। सांसद की गाड़ी के ठीक पीछे गाड़ी में प्रभारी मंत्री दारा सिंह चौहान बैठे थे। आधे घंटे तक सांसद की गाड़ी परिजनों ने रोक रखी। डीएम, एसपी और संसद के काफी समझाने के बाद मुख्यमंत्री से बात कराने को लेकर परिजन अड़े रहे। पहले तो गाड़ी में बैठे बैठे ही सांसद ने लोगों को समझाने का प्रयास किया। लोगों के आक्रोश के बीच अंततः गाड़ी से उतरकर सांसद अनुप्रिया पटेल ने परिजनों को एक बार फिर कार्यवाही का आश्वासन दिया। किस तरह प्रशासन ने परिजनों को बुलाकर वार्ता के लिए किया राजी। बहुत मुश्किल से माने परिजन। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में छानबे ब्लॉक पर पहुंचे थे मंत्री और सांसद।
समस्या है कि हमें सीबीसीआईडी जांच चाहिए, मुख्य आरोपी पकड़े जाएं। हम इन आरोपियों से संतुष्ट नहीं हैं। मेन साजिश करता हमारे सामने खुलकर आए, हमारा गांव, हमारा क्षेत्र सब देखे कि को गुड्डू चौबे का कौन सा हत्यारा ऐसा है कि जो इतनी बड़ी हिम्मत किया कि ना लड़ाई ना झगड़ा ना कोई से बैर और ना चोर ना छिनरा ना कुछ, और क्यों ये ऐसे मारा गया हम जानना चाहते हैं।
कुछ भी नहीं ऐसा क्यों हुआ? काहे लोग ऐसा?
परिजन हत्याकांड का खुलासा करने के लिए सीबीसीआईडी या सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं। मृतक संतोष की पत्नी ने बिलखते हुए कहा कि वह किससे कहे, आत्महत्या कर ले। INBCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।